पिछले कुछ दिनों से लगातार ऐसी घटनाएँ घटित हो रही हैं जो वहाँ की कानून व्यवस्था के लिए बहुत चिंता की स्थिति उत्पन्न कर रही हैं। डेढ़ वर्ष पूर्व बहुजन समाज पार्टी के भ्रष्टाचार और कुशासन से मुक्ति दिलाने के लिए उत्तर प्रदेश की जनता ने जिन उम्मीदों के साथ समाजवादी पार्टी को वोट दिया था और देश के सबसे युवा मुख्यमंत्री ने शपथ ली थी, वो सभी उम्मीदें अब ध्वस्त हो गई हैं। कानून व्यवस्था की समस्या समाजवादी पार्टी के सत्ता में आने के साथ नैसर्गिक रूप से जुड़ी रहती है, परंतु इस बार यह समस्या बहुत विकराल रूप धारण करती जा रही है और इसका प्रमाण यह है कि स्वयं समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष मुलायम सिंह जी एक नहीं कई बार यह कह चुके हैं कि मैं मुख्यमंत्री होता तो तत्काल समस्या का समाधान कर देता। दो तीन महीने पूर्व उत्तर प्रदेश सरकार के वरिष्ठ मंत्री शिवपाल जी ने यह कहा था कि उत्तर प्रदेश के थानों पर सपाइयों का कब्जा है। अभी 20 दिन पहले एक अन्य वरिष्ठ मंत्री आजम खान जी ने यह कहा कि उन्होंने एक एफआईआर करवाई और बाद में पैसा देकर किसी ने उसको रफा दफा करवा दिया। अभी कुछ ही दिन पहले उत्तर प्रदेश की सपा के सरकार के एक विधायक, जो कि विधुना से विधायक हैं, एल एस गुप्ता जी, उन्होंने खुला बयान दिया था कि मेरे क्षेत्र में कानून व्यवस्था की स्थिति चिंताजनक है, जिसके चलते सपा ने उनको निलंबित किया, बाद में वापस लिया। बलिया के एक अन्य विधायक सुराजुद्दीन जी ने ये कहा कि भाई इतनी खराब स्थिति है तो हम कहाँ जाएं। तो कहने का तात्पर्य यह है कि जनता से ही नहीं, सपा अध्यक्ष से लेकर वरिष्ठ मंत्रियों और विधायकों तक की जुबानी उत्तर प्रदेश के कानून व्यवस्था की कहानी पूरी जनता को सुनाई पड़ रही है। परंतु हमें इस बात का भी बहुत दुख है कि मुख्य प्रतिपक्षी दल से हम कोई उम्मीद नहीं कर सकते, क्योंकि इसी प्रकार के तत्व उनमें भी विद्यमान हैं। इसलिए भारतीय जनता पार्टी इन सारे कृत्यों की कठोर निंदा करती है और उत्तर प्रदेश सरकार के इन सारे कार्यों के लिए उनकी निंदा करते हुए हम यह भी याद दिलाना चाहेंगे कि इसका मुख्य कारण यह है कि वहां सत्ता के कई केंद्र हो गए हैं। वर्तमान में उत्तर प्रदेश में छोटे-छोटे कार्य भी नहीं हो रहे हैं। आप लोगों को ध्यान होगा उत्तर प्रदेश के कई जिले इस समय बाढ़ से प्रभावित हैं। मुख्यमंत्री जी विदेश में हैं। 720 करोड़ रुपया जो बाढ़ के लिए आवंटित किया गया था, उसमें से सिर्फ 5% का ही जून के महीने तक उपयोग हो पाया, यानी बाढ़ से पहले की तैयारी की भी लिए जो व्यवस्था होनी चाहिए थी वो भी नहीं हो पाई है।
इन कारणों से आज उत्तर प्रदेश बद से बदतर स्थिति में जाता जा रहा है, इसलिए भारतीय जनता पार्टी उस पर चिंतित है और हम इस बात के लिए प्रयास करेंगे कि अगले लोकसभा चुनाव में उत्तर प्रदेश में पुनः इस प्रकार की परिस्थितियों का निर्माण हो कि उत्तर प्रदेश को इन पार्टियों के शासनकाल की बुरी स्थिति से निकाला जा सके।